जानिए आखिरकार क्यों हिचक रहे हैं कांग्रेस के बड़े नेता अध्यक्ष पद की कुर्सी पर बैठने से। इन दिनों कांग्रेस पार्टी को लेकर तो यही राय सामने आ रही है कि अगर कांग्रेस पार्टी को अपना अस्तित्व बचाए रखना है तो उसे अपने संगठनात्मक चुनावों का इस्तेमाल कार्यकर्ताओं को सक्रिय करने में करना होगा। बिल्कुल हंगामे और अनिश्चितता के बीच कांग्रेस पार्टी ने तो अपने नए अध्यक्ष के चुनाव के कार्यक्रम की घोषणा कर दी है। वहीं पार्टी के वरिष्ठ नेता बगावत कर रहे हैं। मौजूदा अध्यक्ष सोनिया गांधी अपनी खराब सेहत से जूझ रही हैं और उनके बेटे राहुल गांधी कमान संभालने को राजी नहीं हैं। कांग्रेस कार्य समिति द्वारा स्वीकृत कार्यक्रम के मुताबिक पार्टी 17 अक्टूबर को अपने अध्यक्ष का चुनाव करेगी। पार्टी एक मार्च की योजना भी बना रही है। वहीं कुल 150 दिनों में लगभग 3500 किलोमीटर की दूरी तय करने वाला भारत जोड़ो यात्रा नाम का मार्च 12 राज्यों और दो केंद्र शासित प्रदेशों से होकर गुजर रहा है और इसका नेतृत्व भी राहुल गांधी कर रहे हैं, जिनकी पार्टी में भविष्य की भूमिका अभी अस्पष्ट बनी हुई है। निश्चित रूप से गांधी परिवार असमंजस में है। अगर उनमें से कोई भी पार्टी की कमान नहीं संभालता है तो पार्टी के भीतर एक नया परिदृश्य बनेगा जिसके नतीजे अप्रत्याशित हो सकते हैं। ऐसे में बड़ी हैरानी की बात तो यह है कि अध्यक्ष बनने के लिए कांग्रेस पार्टी का कोई बड़ा नेता तैयार ही नहीं। कांग्रेस आला कमान के भरोसेमंद लोगों की ओर से जिस नेता का नाम चलाया जा रहा है, वह अपने आप को अलग करने के लिए बहुत जोर जोर से राहुल गांधी का नाम ले रहा है। यहां हम सक्रिय राजनीति से दूर हो गए नेताओं की बात नहीं कर रहे, वो तो तैयार बैठे हैं, लेकिन जो अभी किसी पद पर हैं या अगले कुछ दिनों में कोई पद हासिल होने की उम्मीद है, ऐसे नेता कांग्रेस अध्यक्ष नहीं बनना चाहते। अब उन दो कांग्रेस के नेताओं का जिक्र करते हैं जो इन दिनों सबसे ज्यादा चर्चा में हैं। वे हैं अशोक गहलोत और कमलनाथ। गहलोत राजस्थान के मुख्यमंत्री हैं और कमलनाथ को लग रहा है कि अगले साल के अंत में वे मुख्यमंत्री बन जाएंगे, इसलिए गहलोत और कमलनाथ दोनों सबसे ज्यादा जोर से राहुल गांधी को अध्यक्ष बनाने की मांग करने में जुटे हैं। वहीं मल्लिकार्जुन खड़गे को भी अध्यक्ष बनाए जाने की चर्चा है, लेकिन वे भी राहुल गांधी को अध्यक्ष बनाए जाने की वकालत कर रहे हैं। कांग्रेस कार्य समिति की पिछली बैठक से पहले उन्होंने कहा था कि वे और पूरी पार्टी राहुल के पीछे खड़े हैं। असल में उनको भी लग रहा है कि अगर कर्नाटक में कांग्रेस जीतती है तो वे मुख्यमंत्री बन सकते हैं। सिद्धरमैया और डी के शिवकुमार की खींचतान में उनकी शायद लॉटरी निकल सकती है। अगर यह संभावना नहीं दिख रही होती तो वे अध्यक्ष बनने को खुशी-खुशी तैयार हो जाते।
शशि थरूर, गहलोत, कमलनाथ या खड़गे हों या कोई और बड़ा नेता, इनकी हिचक का एक बड़ा कारण यह है कि इनको पता है कि इन्हें सिर्फ समय काटने के लिए अध्यक्ष बनाने की बात हो रही है। उन्हें थोड़े दिन के लिए अध्यक्ष बनाया जाएगा, लेकिन अध्यक्ष पद पर होते हुए भी यह अपनी मर्जी से कोई फैसला नहीं कर पाएंगे, ये जानते हैं वो। उन्हें राहुल और प्रियंका के हिसाब से ही काम करना होगा। एक कारण ये भी है कि कांग्रेस के सारे बड़े नेता मान रहे हैं कि अगले चुनाव में पार्टी नहीं जीतने वाली, सो उनको लग रहा है कि अध्यक्ष बने तो हार का ठीकरा भी उन्हीं के सिर पर फूटेगा। यह चिंता भी है कि एक बार अध्यक्ष बन गए तो उसके बाद किसी पद के लायक नहीं रह जाएंगे। हालांकि उनको भाजपा के अध्यक्षों से सीखना चाहिए, वहां भी अध्यक्षों को फैसला करने का अधिकार नहीं रहता है, पार्टी के शीर्ष नेता ही फैसला करते हैं। लेकिन अध्यक्ष बनने से कद बढ़ जाता है और मौका मिलने पर केंद्रीय मंत्री, उपराष्ट्रपति आदि बन जाते हैं। कांग्रेस में तो एक फायदा यह भी है कि जो अध्यक्ष बनेगा वह इतिहास का हिस्सा होगा, उसका नाम एक सौ सैंतीस साल पुरानी पार्टी के महान नेताओं के साथ लिखा जाएगा और उस सूची में नाम शामिल हो जाएगा जिसमें महात्मा गांधी, सरदार पटेल, नेताजी सुभाष चंद्र बोस, जवाहरलाल नेहरू के नाम शामिल हैं। यह अपने आप में बड़ा प्रलोभन है। इसके बावजूद कांग्रेस के नेता अध्यक्ष बनने से हिचक रहे हैं।